Hello everyone, welcome to bhu super classes English medium. तो इस वीडियो में chs class 11 के Civics यानी Political science के 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को करने वाले हैं। और हाँ, ये जो है से पार्ट 1 वीडियो है। ये सारे क्वेश्चन जो है से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और सिलेक्टेड क्वेश्चन है, इसलिए जो है से हम लोग ये सारे क्वेश्चन के जो है से डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ करने वाले हैं, ताकि अगर आपका इस टॉपिक से क्वेश्चन आया एग्जाम में तो आप जो है से क्वेश्चन को आसानी से तोड़ फोड़ सके, मतलब बना सके। अगर इससे भी ज़्यादा तोड़ फोड़ मचाना है तो आप जो है से हमारे लेटेस्ट सिलेबस और एग्जाम पैटर्न पे आधारित गाइड बुक और मॉडल पेपर को खरीद लें, जो पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल है। इसका प्राइस जो है से बहुत ही सस्ता रखा गया है ताकि आप लोग सभी स्टूडेंट खरीद पाए। तो चलिए बिना देरी किए चलते हैं क्वेश्चंस की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि the constitution of India was adopted by constituent assembly on. तो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन कब अडॉप्ट किया गया था? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि constitution of India was adopted by the constituent assembly on 26 नवंबर 1949। तो 26 नवंबर 1949 को जो है से कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट किया गया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा। तो आप लोग को जो है से इसमें क्वेश्चन घुमा फिरा कर भी पूछा जा सकता है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है से किसके द्वारा अडॉप्ट किया गया था, तो यहाँ तो हो जाएगा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। और बाकी इससे क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, तो ये तो डेट जो हो गया से अडॉप्ट किया गया था वो हो गया। और आप लोग से पूछा जा सकता है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है से फाइनली कब लॉन्च किया गया था। ये 26 नवंबर 1949 को तो अडॉप्ट किया गया था, लेकिन फाइनली जो है से कब लॉन्च हुआ था, 26 जनवरी 1950 को लॉन्च हुआ था, ठीक है। और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को बनाने में कितना टाइम लगा था, तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि 2 ईयर 11 मंथ एंड 18 डेज जो है से कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को बनाने में लगा था। तो ये सब जो है से इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आप लोग से जो है से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो है क्वेश्चन नंबर सेकेंड। तो क्वेश्चन नंबर सेकेंड में बोला जा रहा है कि Madan Mohan Malviya ji was basically. तो मदन मोहन मालवीय जी कौन है, तो मदन मोहन मालवीय जी के बारे में जो है से हम लोग यहाँ पे अच्छी तरह से जानते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि उनका जन्म 25 दिसंबर 1861 को हुआ था और इनका मृत्यु 12 नवंबर 1946 को हो गया था। और वो जो है से इंडियन स्कॉलर और एजुकेशनल रिफॉर्मर एंड पॉलिटिशियन थे। और ये जो है से फाउंडर ऑफ बीएचयू है, मतलब बीएचयू के फाउंडर है। कब फाउंड किए थे, 1916 में जो है से ये बीएचयू को फाउंड किए थे। तो ये सब क्वेश्चन जो है से बन सकते हैं आप लोग से। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का कौन सा आंसर सही हो जाएगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्रेट नेशनलिस्ट भी थे, स्कॉलर ऑफ इंडिया भी थे और सोशल रिफॉर्मर ये सब भी थे और पॉलिटिशियन भी थे। तो ये सारे जो है से क्वालिटी जो था से उनके अंदर था, तो इसलिए जो है से ये तीनों सही है, इसलिए जो है से ऑप्शन नंबर 4 सही हो जाएगा। ये क्लियर हो गया। अब चल चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला जा रहा है कि who is regarding as political guru of Mahatma Gandhi. तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला जा रहा है कि महात्मा गांधी के पॉलिटिकल गुरु के रूप में किन्हें माना जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि गांधी जो है से उन्हें रेफर किए थे एज ए पॉलिटिकल गुरु, ठीक है। तो हो जाएगा Gopal Krishna Gokhale, option number second यहाँ पे राइट हो जाएगा। और जो है से।
से गोपाल कृष्ण गोखले जो है से ट्रू सर्वेंट ऑफ इंडिया है। तो आप लोग से क्वेश्चन पूछा जाए कि ट्रू सर्वेंट ऑफ इंडिया किन्हें कहा जाता है, तो गोपाल कृष्ण गोखले को कहा जाता है। ये क्लियर हो गया क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर में बोला जा रहा है कि which article of Indian constitution provide temporary and special autonomous status to the state of Jammu and Kashmir. तो आप लोग को बताना है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा आर्टिकल जो है से जम्मू कश्मीर को temporary and special autonomous status provide करता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि article 370 of Indian constitution give special status to Jammu and Kashmir. तो आर्टिकल 370 हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि और यहाँ पे बताया जा रहा है कि आर्टिकल 370 को कब लॉन्च किया गया था, तो 1952 में लॉन्च किया गया था, लेकिन ये जो है से अब हट गया है, ये आप लोग को पता ही होगा। तो ये कब रिमूव किया गया था, 5 अगस्त 2019 में ये जैसे जम्मू कश्मीर से हटा दिया गया था, ये टेम्पोररी था, ठीक है। ये क्लियर हो गया क्वेश्चन नंबर फोर। अब चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव में बोला जा रहा है कि which article of the Indian constitution is related to Indian foreign policy. तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा आर्टिकल जो है से इंडियन फॉरेन पॉलिसी से रिलेटेड है। तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि आर्टिकल 51 जो है से डील करता है इंडियन फॉरेन पॉलिसी और ये जो है से मेंशन करता है international relation and the promotion of the security. तो ये क्लियर हो गया, आर्टिकल 51 जो है से राइट हो जाएगा। आर्टिकल से जो है से आप लोग को क्वेश्चन पूछा जाता है अधिकतर, तो आप लोग को जो है से ग्रुप में और भी डिटेल आर्टिकल के बारे में सेंड कर दिया जाएगा, तो आप लोग जो है से बुक को परचेज कर लें और जल्द से जल्द ग्रुप में ज्वाइन कर लें। अब चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला जा रहा है कि which Indian artist decorated the hand written copy of Indian constitution. तो आप लोग को बताना है कि कौन इंडियन आर्टिस्ट जो है से अपने हाथों से डेकोरेटेड किए थे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि नंदलाल बोस जो है से ऐसे इंडियन आर्टिस्ट हैं जो hand written copy of Indian constitution को डेकोरेट किए थे। लेकिन आप लोग से अगर पूछा जाए कि कौन जो है से अपने हाथों से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को लिखे थे, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रेम बिहारी नारायण रायजादा ये जो है से अपने हाथों से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को लिखे थे। ये आप लोग अच्छे तरह से याद कर लीजिएगा, हो सकता है इस बार एग्जाम में पूछ दिया जाए। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर सेवन बोला जा रहा है कि the eleven schedule of the Indian constitution is related to the following. तो आप लोग को बताना है कि eleven schedule of Indian constitution जो है से किससे रिलेटेड है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि eleven schedule contain the power, authority and responsibility of panchayat power, rural development, poverty, ये सब जो है से प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑप्शन नंबर सेकेंड मिल रहा है पंचायती राज, तो ऑप्शन नंबर सेकेंड राइट हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कि ये शेड्यूल को जो है से कब ऐड किया गया था, 23 अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 1992 के दौरान जो है से इसको इलेवन शेड्यूल को ऐड किया गया था। ये जो है से इंपॉर्टेंट है, हो सकता है एग्जाम में पूछा जा सकता है। ये क्लियर हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन। अब चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। क्वेश्चन नंबर एट में बोला जा रहा है कि who is the present chief justice of Supreme Court of India. तो आप लोग बताना है कि प्रेजेंट सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन है इंडिया के। तो अभी जो है से पचासवां चीफ जस्टिस बने हैं इंडिया के प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जो है से अपॉइंट किए हैं किनको जस्टिस के रूप में। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ ये जो है से new chief justice of India के रूप में चुने गए हैं। तो कब से है? तो ये जो है से 9 नवंबर 2022 से जो है से ये है। ये डेट आप लोग याद कर लीजिएगा, हो सकता है एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इसका ऑप्शन नंबर फोर राइट हो जाएगा। अब चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन में बोला जा रहा है कि in which year Bharatiya Janata Party was created, मतलब आप लोग बताना है कि भारतीय जनता पार्टी मतलब बीजेपी जो है से कब बनाया गया था। तो चलिए इसको डिटेल में देखते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी जो है से कब फाउंड किया गया था? सिक्स अप्रैल नाइनटीन एटी में जो है से ये फाउंड किया गया था। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ मैच कर रहा है। तो यहाँ पे और डिटेलिंग देख लेते हैं। तो शुरुआत में जो है से इसको भारतीय जन संघ कहा जाता था, जो फाउंड किया गया था नाइनटीन फिफ्टी वन में, किनके द्वारा? श्यामा प्रसाद मुखर्जी के द्वारा। ये क्लियर हो गया। लेकिन सिक्स अप्रैल नाइनटीन एटी को जो है से बीजेपी के रूप में इसे रीनेम कर दिया गया। अब चलिए चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की ओर, जो है क्वेश्चन नंबर टेन। तो क्वेश्चन नंबर टेन में बोला जा रहा है कि the number of seats reserve for schedule caste in Lok Sabha is. तो आप लोग बताना है कि कितने सीट जो है से लोकसभा में रिजर्व होते हैं शेड्यूल कास्ट के लिए। तो सबसे पहले जानते हैं कि टोटल सीट कितने होते हैं लोकसभा में। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि 543 होते हैं, उसमें से जो है से 131 जो है से मतलब 24% जो है से रिजर्व होते हैं शेड्यूल कास्ट के लिए और शेड्यूल ट्राइब के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि 84 सीट जो है से शेड्यूल कास्ट के लिए हो गया और 47 सीट जो है से शेड्यूल ट्राइब के लिए हो गया। ठीक है, तो ये मिला करके 131 हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप लोग जो है से पूछा गया है शेड्यूल कास्ट के लिए तो 84 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कि मैक्सिमम स्ट्रेंथ ऑफ हाउस कितना है, तो 552 मेंबर है, मैक्सिमम स्ट्रेंथ यही है 552। हो सकता है क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो 10 क्वेश्चन यहाँ पे खत्म हो गए। तो आप लोग जो है ये क्वेश्चंस का जो है पीडीएफ जो स्टूडेंट जो है बुक खरीद लिए हैं उनको जो है डिटेल सोल्यूशन के साथ उनको ग्रुप में डाल दिया जाएगा। और आप लोग यहाँ पे देख ही लिए कि किस तरह से जो है आप लोग को एक्सप्लेनेशन करके बताया गया। तो आप लोग पर्सनली गाइडेंस चाहते हैं तो आप लोग जो है बुक खरीद लें और साथ में और स्टूडेंट के साथ जो है व्हाट्सएप ग्रुप में अपना तैयारी करें। ये पार्ट वन वीडियो है और भी आगे इसके पार्ट्स आएंगे और साथ में और भी सब्जेक्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आएंगे, इसलिए जो है आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। तो ये लेक्चर जो है से इंग्लिश मीडियम के लिए था। हिंदी मीडियम के लेक्चर जैसे हिंदी मीडियम चैनल पे अपलोड हो गया है, वहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप लोग जो है पढ़ते रहें और अपना तैयारी करते रहें।